हेलो दोस्तों, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं जेपीएससी सिलेबस के लिए विभिन्न औद्योगिक नीति और विस्थापन एवं पुनर्वास नीति। तो सबसे पहले हम लोग पुनर्वास नीति पढ़ेंगे, विस्थापन एवं पुनर्वास, ठीक है। विस्थापन का अर्थ होता है कि जैसे कि एक जगह घर है और उस घर को तोड़कर हटाकर वहां से दूसरे जगह जो निवास करना यानी कि पुनर्वास, दूसरे जगह निवास करना पुनर्वास। और एक जगह ए जगह पर है, बहुत सारे आदमी ए गांव में है, ठीक है, यहाँ से हटाकर बी गांव में ले जाते हैं तो ये पुनर्वास हो गया और यहाँ से विस्थापन हो गया, ठीक है। ये सबसे ज्यादा समझना जरूरी है। औद्योगिक नीति हम लोग एक्चुअली ये बहुत ही मैंने शॉर्ट तरीके से आप लोग को बताने का प्रयास किया है, ठीक है, इससे ज्यादा आपको कुछ पूछने वाले नहीं है। तो ये चीज तो सोचा कि मैं पहले पुनर्वास नीति पढ़ा लूं, उसके बाद आपको औद्योगिक नीति, क्योंकि औद्योगिक नीति जो है तीन है, ठीक ना, और वो लंबा है। तो सबसे पहले हम लोग विस्थापन एवं पुनर्वास नीति पढ़ लेते हैं। तो देखिए, आदिवासी के जो बुरे दिन शुरू हुए थे वो कब से शुरू हुए थे? तो पंद्रह से शेर खां, यानी कि जब झारखंड में प्रवेश किए तब से, यानी कि 400 वर्षों से आदिवासी के दिन जो बुरा दिन है स्टार्ट हुआ था, शेर खां, ठीक है, वो जब हुआ था। विक्टर दास जो है अपने पुस्तक में क्या लिखते हैं, जो विक्टर दास का विकास बनाम विस्थापन पुस्तक में है, यानी विक्टर दास का जो बुक है विकास बनाम विस्थापन है, एसटी का विनाश यानी कि आदिवासियों का विनाश औद्योगिकरण के विकास के साथ हुआ है। समझ में आया कि झारखंड में जो आदिवासी हैं इन लोग का विनाश जो है औद्योगिकरण यानी कि विभिन्न औद्योगिक लगाने के साथ साथ इन लोग का भी बहुत ज्यादा हुआ है। कैसे, क्यों, मैं सारे चीज अभी बताऊंगा। विनर, विनर के द्वारा लिखित पुस्तक सन्स ऑफ द सॉइल, इसमें जो है विस्थापन के बारे में विस्तृत वर्णन मिला है, ठीक है। 1970 में जैसे कि आपने बोला कि ये जब से औद्योगिकरण का विकास हुआ है तब से एस टी का विनाश हुआ है। देन ये <coughs> विनर ऑफ द सॉइल जो है सन, देखिए विकास बनाम विस्थापन में ये लिखे हैं विक्टर दास। तो देखिए कैसे हुआ था, जैसे कि 1970 में एचईसी जो है, एचईसी रांची का विकास हुआ, तो इसमें बयालीस सौ चौरासी श्रमिकों, जिसमें आदिवासी श्रमिक 335 थे। एचईसी की स्थापना जो है बत्तीस हजार पाँच सौ लोगों के विस्थापन हुआ तब एचईसी की स्थापना हुआ था। कहने का मतलब जहां एचईसी बना हुआ है वहां बत्तीस हजार लोग रहते थे उस एरिया में, ठीक है। फिर विस्थापन हुआ, पता नहीं विस्थापन के बाद कहाँ कहाँ चल जाते हैं, ठीक है। तो यूं ही नहीं बस जाते हैं, ठीक है। विस्थापन हुआ तभी इतना बड़ा एरिया मिला है।
अब बात करते हैं नेतरहाट फायरिंग रेंज। जो नेतरहाट लातेहार में है, यहाँ नेतरहाट फायरिंग रेंज 245 गाँव को हटाकर विस्थापित करके यह नेतरहाट फायरिंग रेंज बना है, जो कहीं भी पुलिस प्रशिक्षण होता है, ठीक है, पुलिस प्रशिक्षण होता है तो ये फायरिंग के लिए वहीं जाते हैं, फायरिंग प्रशिक्षण के लिए। वो आईएएस हो, आईपीएस हो, सॉरी आईपीएस हो या फिर कोई भी लेवल के जो पुलिस अधिकारी हो, फायरिंग रेंज के लिए वहाँ जाना ही पड़ता है नेतरहाट में ना, फायरिंग को टेस्ट देने के लिए प्रशिक्षण हेतु। अब देखिए ये जो है 245 गाँव यानी कि दो लाख चौबीस हजार नौ सौ लोग विस्थापित हुए थे ये फायरिंग रेंज के लिए, ठीक है। यहीं चलते हैं आपका 2021 तक ही जो है चौरानवे हजार सात सौ एस टी आदिवासी बंगाल और असम चले गए थे ना, मतलब कि और चले गए यहाँ से। कोयला खदान जैसे कि उन्नीस सौ चौरासी से छियासी में एक लाख अस्सी हजार लोग विस्थापित हुए थे। रोजगार दर जो है छत्तीस परसेंट हुआ, लेकिन विस्थापित तो हुए ना। यहाँ देखिए ईचा, ईचा डैम, चांडिल, ये सब कहाँ है? कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। बहुत ही आदिवासियों का इसमें जो है विस्थापन हुआ था। नेक्स्ट चलते हैं आपके पुनर्वास एवं जो है प्रत्यार्पण, ठीक ना, प्रत्यार्पण एवं पुनर्वास नीति। सबसे पहले जो है प्रथम बार ये 2001 में लागू हुआ था। सारा नोट डाउन करते जाइएगा, ऐसा शॉर्ट कुछ और कोई नहीं पढ़ाएगा, मैं लिख के देता हूँ, ठीक है, डिटेल्स में नहीं पढ़ने हैं, है ना। <clears throat> सबसे प्रथम बार जो है प्रत्यार्पण एवं पुनर्वास नीति 2001 में स्टार्ट हुई थी, फिर न्यू आया, फिर 2009 में लागू हुआ, संशोधन कुछ हुए, फिर उसके बाद भी और संशोधन हुए, तो 2015 में नई प्रत्यार्पण एवं पुनर्वास नीति आई, ठीक है। देखिए जैसे कि उग्रवाद होते हैं, ये स्टार्ट क्यों किया गया था? क्योंकि जैसे उग्रवाद होते हैं तो वो सरेंडर किसके सामने कर सकते हैं उग्रवाद, जैसे कि कमांडर वन, जोनल कमांडर होते हैं, कमांडर ए, कमांडर बी ना, ऐसे बटे हुए होते हैं। हेड कमांडर आपने सुना होगा, जब आप पलामू में हो, चतरा, लातेहार में हो, चतरा में हो, तो यहाँ जो है ना बहुत सारे उग्रवाद जो है संगठन देखने को मिलता है, ठीक है। तो देखिए सरेंडर करने समकक्ष कहने का मतलब है कि कोई भी उग्रवाद जो है, उग्रवादी लोग अपना सरेंडर कर सकते हैं कि भाई हम अपने आप को सरेंडर बोलते हैं आपके सामने, तो किसके किसके सामने कर सकते हैं? मुख्यमंत्री, मंत्री, सांसद, विधायक, डीजीपी, डीआईजी, एसएसपी, एसपी, देखिए नेता में इन लोग के पास, नेता में यहाँ यहाँ कर सकते हैं और पुलिस अधिकारियों में ये कर सकते हैं। और अगर हम लोग चले तो ये आयुक्त एवं यानी कि कमिश्नर्स एवं उपायुक्त डीसी को भी ये कर सकते हैं, यानी कि सरेंडर बोल सकते हैं कि भाई हमने इतना किया, मतलब सारा अपना गुनाह कबूल कर लेगा, वही सरेंडर कहलाता है। समझ में आया कि सरेंडर उग्रवादी लोग किनके समक्ष कर सकते हैं, किनके सामने कर सकते हैं? मुख्यमंत्री, नेताओं में मुख्यमंत्री, मंत्री, सांसद, विधायक, ये चलते हैं। अगर हम लोग पुलिस विभाग में चलते हैं तो सबसे जो ऊपर वाले होते हैं लेवल का डीजीपी, फिर डीआईजी, एसएसपी, एसपी, इस प्रकार से यहाँ कर लेते हैं। और अगर हम लोग जनरल चले, जैसे कि अ, <clears throat> ये सचिवालय वगैरह, तो इससे अगर हम लोग चले जहाँ उपायुक्त तो बैठते हैं तो उपायुक्त के पास, कमिश्नर के पास ये कर सकते हैं। अब देखिए आपको समझ में आ जाएगा, स्क्रीनिंग समिति, एक स्क्रीनिंग समिति होता है इसी में ना, जिसके अध्यक्ष कौन होते हैं, यानी कि यही पुनर्वास नीति में ही प्रत्यार्पण नीति स्क्रीनिंग समिति होता है, ठीक है, जिसके अध्यक्ष कौन होते हैं, एएसपी या फिर एसएसपी, और जिसमें एक सदस्य डीएम होते हैं और एक सदस्य डीजीपी होते हैं। यही पुनर्वास समिति कौन होते हैं, इसका अध्यक्ष डीएम होता है, सचिव एसपी या फिर एसएसपी, और जो सदस्य चार सदस्य होते हैं वो डीडीसी होते हैं, ठीक है, उप विकास आयुक्त। यही प्रत्यार्पण का लाभ ना, प्रत्यार्पण का लाभ किन्हें दिया जाता है, किस प्रकार दिया जाता है, तो देखिए 2015 की नई नीति के अनुसार उग्रवादियों को दो श्रेणी में बांटा गया। कैटेगरी वन में जो है जोनल कमांडर या इससे ऊपर मैं बताऊंगा, ठीक है, या फिर कैटेगरी बी में जो है जोनल कमांडर या उससे नीचे को, ठीक ना। तो देखिए जो जोनल कमांडर, जो हेड कमांडर रहते हैं ना, अगर वो सरेंडर करते हैं तो कितना रुपया उनको मिलता है, पांच लाख रुपया जो है प्रत्यार्पण राशि यानी कि सरेंडर राशि उनको मिलता है। सबसे पहले अगर वो सरेंडर करेंगे तो सबसे पहले उनको एक लाख रुपीस मिलेंगे, फिर एक वर्ष के बाद, अरे भाई पांच लाख रुपया कहीं लेके फिर और ना चल जाए, तो इसलिए सरकार जो है यहाँ ये मतलब कि है ना तीन चार साल में वो कंप्लीट करता है, ठीक है, यानी कि पांच लाख रुपए प्रत्यार्पण राशि है तो एक लाख रुपए तत्काल देगा, उसके बाद एक वर्ष के बाद दो लाख रुपए मिलेगा, फिर दो लाख जो है अगले वर्ष मिलेगा, यानी कि तीन वर्ष में ये पूरा होते हैं, ठीक है। ये समझ में आ गया, समझ में आया कि नहीं कि जोनल कमांडर जो हेड कमांडर होते हैं ना उग्रवादियों में हेड कमांडर, अगर वो सरेंडर करते हैं तो उनको पांच लाख रुपया मिलेगा, पहले तो एक लाख, फिर एक साल के बाद दो लाख, फिर उसके अगले वर्ष दो लाख, समझ आया। अब देखिए या जोनल कमांडर या फिर एक कमांडर जो होते हैं हेड कमांडर और उनके जो सहयोगी होते हैं जैसे कि अस्सी नब्बे जितना भी हो, सत्तर पचास, अगर वो सब करते हैं तो उन लोगों को कितना मिलेगा, दो लाख पचास हजार रुपया राशि उनको कितना मिलेगा, दो लाख पचास हजार रुपया, जिसमें तुरंत मिलेगा पचास हजार और एक वर्ष के बाद एक लाख रुपया और अगले वर्ष ही एक लाख रुपया दिया जाएगा। समझ में आ गया। <clears throat> अब चलिए 2009 नीति के अनुसार 10 श्रेणियों में इन्हें बांटा गया है। पहला जो है पोलित ब्यूरो एवं केंद्रीय समिति को कितना लाख मिलेगा? 12 लाख रुपया। यही भी अल्टरनेटिव केंद्रीय समिति को कितना? 10 लाख रुपया, ठीक है। रीजनल ब्यूरो राज्य समिति के सदस्य, स्पेशल रिया समिति के सदस्य को कितना मिलेगा? 10 लाख रुपया। ये चीज आप याद रख लेंगे। वैकल्पिक राज्य एरिया समिति को 8 लाख रुपया। यही चलते हैं रीजनल समिति 7 लाख, सब जोनल समिति को 5 लाख रुपया मिलेगा, एरिया कमांडर को 3 लाख रुपया मिलेगा, ठीक है। और एलजीएस दस्ता कमांडर को 1 लाख, सामान्य कार्यकर्ता को 30,000 रुपया मिलेगा। नेक्स्ट चलते हैं 2015 नीति के अनुसार पुनर्वास परिषद द्वारा 5000 मासिक वृत्ति प्रशिक्षण एक वर्ष के लिए दी जाती है। आत्मसमर्पित नक्सलियों का खर्च सरकार द्वारा वहन किया जाता है। राशि जो है पुलिस मुख्यालय रांची या फिर गृह मंत्रालय द्वारा स्वीकृति से मिलता है इन लोग को। जैसे कि देखिए ये उग्रवादियों के लिए था, ठीक है, पुनर्वास परिषद द्वारा अगर कोई उग्रवादी होते हैं तो उनको ये आत्मसमर्पण करते हैं तो ये मिलेगा। और देखिए ये 2015 की नीति के अनुसार क्या था कि अगर उग्रवादी हेड कमांडर या फिर कोई भी उग्रवादी अगर समर्पण करते हैं तो उनके बच्चा का, ठीक है, पढ़ाई के लिए यानी कि वार्षिक स्नातक पढ़ाई के लिए उन्हें कितना रुपया मिलते। 2015 नीति के अनुसार जब उग्रवादी समर्पण करते हैं तो उनके बच्चों को पढ़ाई के लिए स्नातक तक की पढ़ाई के लिए कितना रुपया मिलते हैं? पच्चीस हजार रुपए मिलते हैं, याद रखेंगे। नेक्स्ट है 2012 नीति के अनुसार उग्रवादी अगर समर्पित करते थे तो उनको कितना रुपया मिलता था? चार डिसमिल जमीन प्लस पचास हजार। जब तक आवास आवंटन नहीं होता है तब तक पंद्रह हजार रुपए प्रति माह उनको दिया जाता था। यही चलते हैं 2006 नीति के अनुसार उग्रवादी से मारे जाने के कारण जब सामान्य नागरिक मर जाता है तो उसे एक लाख रुपए दिया जाता है, वो अपंग हो जाता है तो पचास हजार रुपए दिया जाता है, और गंभीर रूप से घायल है ना, ये सामान्य नागरिक के लिए है, यहाँ से यहाँ तक सामान्य नागरिक के लिए उनको निःशुल्क चिकित्सा यानी कि दिया जाता था, यानी फ्री ऑफ कॉस्ट चिकित्सा दिया जाता था, ठीक है। ये चलते हैं पुलिसकर्मी एवं सरकारी कर्मी अगर कोई मारे जाते हैं उग्रवादी के द्वारा तो उनको कितना दिया जाता था? तो ये दस लाख रुपया, जिसमें केंद्र सरकार द्वारा जो है सात लाख पचास हजार और राज्य सरकार द्वारा दो लाख पचास हजार दिया जाता था। समझ में आया? देखिए शौर्य, शौर्य पुरस्कार में देखिए अगर किसी को परमवीर चक्र मिल रहा है तो वहां कितना रुपए मिलते थे? तीस लाख रुपए। यही अशोक चक्र जब दिए जाते हैं तो बीस लाख रुपए। महावीर चक्र और अशोक चक्र में कितने रुपए दिए जाते हैं? बीस लाख रुपए। सर्वोत्तम युद्ध सेवा मंडल में जो है कितने लाख रुपए दिए जाते हैं? ठीक है, कितने लाख रुपए दिए जाते हैं?
कितने लाख रुपए दिए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए <clears throat> कृति चक्र है ना, सर्वोत्तम युद्ध सेवा मंडल में 12 लाख रुपए और कृति चक्र एवं वीर चक्र, कृति चक्र एवं वीर चक्र में 10 लाख रुपए मिलते हैं। जैसे कि किन्हीं को मिला शौर्य चक्र से इन्हें पुरस्कृत किया गया, तो शौर्य चक्र के साथ एगो खाली वो शौर्य चक्र मिल जाता है तो नहीं हो जाता है, उसके साथ 7 लाख रुपया मिलता है। शौर्य चक्र कहने का अर्थ है कि 7 लाख रुपया। परमवीर चक्र किनको मिल रहा है तो वो 30 लाख रुपया समझिए, समझ में आया है, है ना। अब उत्तम, उत्तम युद्ध सेवा मंडल में 7 लाख रुपए दिया जाता है। विशिष्ट सेवा, नेक्स्ट है मेंशंस इन डिस्पैच में कितना लाख रुपए दिया जाता है, तो 1 लाख रुपए दिया जाता है। युद्ध सेवा मंडल के लिए 5 लाख रुपए, अति विशिष्ट सेवा मंडल के लिए 4 लाख रुपए, सेना, नौसेना, वायु सेना को कितना मिलता है, 3 लाख रुपए। चलते हैं यहाँ, ये तो समाप्त हुआ। <clears throat> और भी हम लोग को नीति पढ़ने हैं, ये तो समझ में आ गया। देख लीजिए 2000 के नीति के अनुसार जब कोई उग्रवादी जो है, 2009 के नीति के अनुसार जब उग्रवादी कोई अपना अस्त्र, ठीक है, कहने का अर्थ जो हथियार होते हैं, अगर वो समर्पण करते हैं तो कौन हथियार समर्पण करने पर कितना मिलता था वो चीज बताया जाता है। जैसे कि रॉकेट लॉन्चर, रॉकेट लॉन्चर कहने का मतलब एक बॉक्स होता है जिससे रॉकेट लॉन्चर एक मिसाइल होता है, वो अगर समर्पण करे या फिर एलएमजी राइफल का नाम है सारा, तो जो है सरकार उसे 1 लाख रुपए देते थे, ठीक है। ए के फोर्टी सेवन या फिफ्टी सिक्स या सेवेंटी फोर राइफल या फिर स्नाइपर राइफल अगर ये कोई देता है तो उसे पचहत्तर हजार रुपए मिलते हैं। इसको point three zero three rifle, pistol, revolver अगर कोई देता है, अगर समर्पण करता है अस्त्र के साथ तो उसे पंद्रह हजार एक्स्ट्रा दिया जाता है। आईईडी रिमोट कंट्रोल से जो कंट्रोलर जो बॉम्ब होते हैं अगर वो आपको कोई दिया जा रहा है तो छह हजार रुपया दिया जाता है। विस्फोटक सामग्री जैसे ग्रेनेड, हैंड ग्रेनेड है ना, ये फेंक कर <clears throat> ये 4 सेकेंड और 7 सेकेंड, 2 सेकेंड का होता है ये ग्रेनेड, ठीक है। आपको जितना जैसे कि मुंह से नोच कर जो आप कहीं मूवी वगैरह में देखे होंगे ना कि मुंह से नोच कर फेंका जाता है, वो केवल 4 सेकेंड का ही, 4 सेकेंड में ही वो ब्लास्ट होता है। 4 सेकेंड और 7 सेकेंड में 2 ग्रेनेड होते हैं। तो अगर वो ग्रेनेड आपको, आपको अगर यहाँ होते हैं तो 2000 रुपये आपको समर्पण करते हैं तो मिलेगा, ठीक है। पेशा कानून क्या है, तो पेशा के अनुसार देखिए अनुच्छेद 4 के ग में है, and the PESA, the full form of the PESA एक बार पूछा था कि the, the provision on the panchayat extensions to the scheduled area act, ये पेशा का जो है मीनिंग यानी फुल फॉर्म है the provisions on the panchayat extensions to the scheduled area act. समझ में आया? यानी कि हिंदी में इसे पंचायत उपबंध अनुसूचित क्षेत्रों का विस्तार इसे हम लोग कहेंगे, ठीक है। 13 जिला प्लस पांचवी अनुसूची के अंतर्गत है। 24 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे के द्वारा, राष्ट्रपति के सहमति द्वारा जो है प्राप्त हुआ था। कुछ भी करना हो तो पंचायत, पेशा का मतलब क्या है कि अगर आप कुछ भी कर रहे हैं, ठीक है, पंचायत ग्राम सभा से अनुमति सलाह लेकर ही करना होगा। याद रहे, सलाह लेकर करना ही होगा। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग झारखंड डायन प्रथा प्रतिषेध अधिनियम, ये भी पढ़ ही लीजिए। उसके बाद हम लोग औद्योगिक नीति पढ़ते हैं, जितना नीति है पढ़ ही लीजिए, ठीक है। तो देखिए सत्रहवीं बैठक के द्वारा ये जो है तीन जुलाई 2001 को, एक को याद रखेंगे, ये झारखंड डायन प्रथा प्रतिषेध अधिनियम कब लागू हुआ था? 2001 में प्रश्न पूछ देता है, ठीक है। 3 जुलाई 2001 को राज्य मंत्रिमंडल द्वारा, किनके द्वारा? राज्य मंत्रिमंडल द्वारा। देखिए इनके आठ धाराएँ हैं डायन प्रथा के। डायन प्रथा के कितने धारा हैं? आठ धारा हैं। पहला धारा में कि डायन का जो है नाम, विस्तार, प्रारंभ कैसे हुआ था, ये चीज बताता है। नेक्स्ट जो है डायन और ओझा का परिभाषा। देखिए जो महिला होती है ना, जो गाँव में कहा देता है कि वो डायन है, बचवा के मत दिखाओ, ठीक है, तो इस प्रकार से बोला जाता है। तो महिला को डायन और ओझा, अगर वही जो है डायन का कार्य अगर पुरुष करे तो वो ओझा कहलाता है, समझ है, ठीक है। तो <clears throat> ये सब चीज नहीं बोलने हैं। धारा थ्री में क्या है, डायन का पहचान करने वाले व्यक्ति को दंड। कहने का मतलब कि ऐसा बोल दिया कि वो डायन है, वो डायन है, वो ओझा है, इस प्रकार से अगर कोई गाँव में बोलता है तो उसे पता है कितना दंड लगता है सरकार के द्वारा, एक हजार या तीन मंथ का जो है कारावास होता है, या फिर दोनों लग जाता है, समझ में आया? हाँ, धारा तीन में क्या है कि डायन का पहचान करने वाले व्यक्ति को, मतलब कोई बोल रहा है कि वो डायन है, डायन है, तो उसे सरकार द्वारा एक हजार रुपया या फिर उसको तीन मंथ का कारावास, ना तो दोनों लगता है, ठीक है। अब यहाँ देखिए धारा चार में क्या है, धारा चार में क्या कहा जाता है, तो डायन कहकर मारपीट करने वाले, जैसे कि बहुत सारे आजकल भी गाँव में है ना, डायन ओझा कहकर जो है ना पूरा मारपीट कर देते हैं, कान कपार सब फोड़ देते हैं, ठीक है, एक देहाती में बोले तो। और यहाँ देखिए तो उसके लिए उस व्यक्ति के जो मारा है, डायन कहकर मारा है, उस व्यक्ति को दो हजार रुपया या फिर छह मंथ या दोनों आपको सजा हो सकते हैं, ठीक है। धारा पांच में क्या है, डायन पहचान के लिए प्रेरित करना, कोई है ना, जैसे कि डायन जो कह रहा है, प्रेरित कर रहा है किसी को, डायन कहो कहो, तो उसे एक हजार रुपया तीन माह का सजा होता है या फिर दोनों होता है। नेक्स्ट धारा सिक्स में डायन का जो है उपचार और झाड़ फूक करने वालों को, जो डायन का उपचार जो करती है, जो उस पर भी लगता है दो हजार या एक वर्ष का सजा। डायन का उपचार या ओझा ये सब करते हैं ना, दो हजार या एक वर्ष का उनको लगता है। धारा सात में क्या है, संज्ञेय अपराध है ये, है ना, डायन ओझा ये सब संज्ञेय अपराध है, यही इसमें बताया गया है। और चलते हैं धारा आठ में, ये राजपत्र में अधिसूचना पारित होना ये आपका है यहाँ, ठीक है। तो आप ये भी पढ़ लिए। <clears throat> और भी चलते हैं, थोड़ा सा और है। विल्किंसन रूल जो है ये आपका 1833 में लागू हुआ था। एस डब्ल्यू एफ ए दक्षिणी पश्चिमी सीमांत एजेंसी का जो है गठन 1834 में हुआ था। South south west frontiers agency, ठीक है, स्वफा का जो है प्रथम जो एजीजी थे कौन थे? कैप्टन थॉमस विल्किंसन, जो 31 नियम पारित किए थे। मैं जितना अधिनियम होता है ना सारा चीज आपको पढ़ा दे रहा हूँ, ठीक ना। संथाल परगना बंदोबस्त विनियम जो है ये अठारह सौ बहत्तर में हुई थी। अधिसूचित कब हुआ था? 8 मई अठारह सौ बहत्तर में। कितने धारा है? 28 धारा शामिल हैं। शक्ति उपायुक्त में है जितना है डीसी ये कंट्रोल करते हैं। एसपीटी का प्रभारी बंदोबस्त अधिकारी नियुक्त होते हैं। और ये कब हुआ था? प्रथम बार जो है 29 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे में श्रीनिवास शास्त्री के द्वारा बिहार के जो कि राज्यपाल थे वो थे अधिकारी, ठीक है। संथाल परगना भूधारक अनुपूरक नियमावली 1950 अधिसूचना जो है 13 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ था। एसपीटी की धारा 71 के अधीन इसे रखा गया है। जो है नियमावली का निर्माण बिहार सरकार के राजस्व विभाग के द्वारा हुआ था। आदेश जारी बिहार के राज्यपाल किए थे। 14 नियम एवं 5 अनुसूची है इसमें, ठीक है। तो मुझे लगता है कि आपके द्वारा जो है यहाँ टोटल अधिनियम नियम पढ़ लिया गया है। अब हम लोग पढ़ेंगे क्या चीज? <clears throat> अब हम लोग पढ़ेंगे यहाँ जो है वन नीति नहीं पढ़ने हैं हम लोग को, यह औद्योगिक नीति पढ़ने हैं, ठीक है, वन नीति नहीं पढ़ने हैं। <clears throat> देखिए औद्योगिक नीति पढ़ने हैं तो टोटली हम लोग जो पढ़ेंगे औद्योगिक नीति, झारखंड की औद्योगिक नीति, विस्थापन एवं पुनर्वास नीति एवं अन्य नीतियां। तो अन्य नीतियां देखिए हम लोग क्या क्या पढ़ चुके हैं, सिर्फ औद्योगिक नीति नहीं पढ़े हैं, अदरवाइज विस्थापन एवं पुनर्वास नीति एवं अन्य नीतियां। देखिए आपको शॉर्ट में पढ़ा दी ना इसको, इसलिए आपको पता नहीं चला होगा, लेकिन मैंने सारा क्लास करा दिया, ठीक है। <clears throat> अब हम लोग पढ़ेंगे झारखंड की औद्योगिक नीति। तो देखिए झारखंड की औद्योगिक नीति जो है 2001 की नीति पढ़ेंगे, और बहुत सारे हैं। 2001 की नीति में इतना हो गए। फिर 2012 के मुख्य नीति जो उद्देश्य हैं वो पढ़ेंगे। फिर हम लोग को पढ़ना है 2016 का जो नीति है वो हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए 2016 की नीति और 2016 के जो है विकास दर जो है इस टाइम औद्योगिक नीति का 2016 में जो था विकास दर था 10%। तो चलिए हम लोग क्लास को करते हैं औद्योगिक नीति के अनुसार। तो <clears throat> झारखंड खनिज संसाधन के दृष्टिकोण से एक समृद्ध राज्य रहा है, ये तो भाई सभी लोग जानते हैं हम लोग, ठीक है। अब चलते हैं कि तथा देश के कुल खनिज संसाधन का लगभग 40 परसेंट भाग झारखंड में विद्यमान है तथा कोकिंग कोयल एवं यूरेनियम यूरेनियम का झारखंड का एकमात्र राज्य है। इस स्थिति में झारखंड में तीव्र औद्योगिकरण की संभावना व्यापक है, लेकिन वर्तमान में भी झारखंड के लगभग पचासी परसेंट कार्यशील जनसंख्या में प्राथमिक श्रेणी में संबद्ध है। कहने का अर्थ यह है कि झारखंड जो है खनिज संसाधन की दृष्टि से पूरा समृद्ध है, यानी कि झारखंड में सारे खनिज उपस्थित होते हैं। जो है 40 परसेंट खनिज जो है यहाँ देश के, यानी कि पूरे भारत में 40 परसेंट खनिज जो देता है ये झारखंड देता है, समझ में आया? और यहाँ जो है सबसे ज्यादा झारखंड में कोकिंग कोयला, ठीक है, कोयला और यूरेनियम का जो है ना बहुत अत्यधिक खदान यानी कि समृद्ध है। <clears throat> देखिए और यहाँ क्या है, नए राज्य के गठन के पश्चात औद्योगिकरण, औद्योगिक विकास पर विशेष ध्यान केंद्रित किया गया। ठीक है, कहने का अर्थ यह है कि जैसे जैसे नया राज्य का गठन हुआ उसी प्रकार से यहाँ जो है मतलब कि विशेष ध्यान दिया गया है। ठीक है, विशेष ध्यान दिया गया है। 2001 में प्रथम औद्योगिक नीति लागू हुआ, ये चीज आप याद रखेंगे, ये क्वेश्चन पूछ देता है कि प्रथम औद्योगिक नीति कब लागू हुआ, तो 2001 में। तथा औद्योगिक विकास के कारण ही द्वितीय औद्योगिक नीति कब लागू हुआ, 2012 में, एवं 2016 में औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति जो है आपका 2016 में लागू हुआ। <clears throat> देखिए अब यहाँ क्या बोलता है कि औद्योगिक, यह सबसे ज्यादा प्रश्न पूछता है कि कितना विकास दर कितना रहा था, ये 2001 के झारखंड की औद्योगिक नीति में तो 10% रहा था। ठीक है, 16 लास्ट और फर्स्ट में यानी कि 16 और 2001 में जो है 10% विकास दर रहा था। और 2012 में हम लोग चलते हैं, पढ़ते हैं। इस नीति के अंतर्गत 10% औद्योगिक विकास दर लक्ष्य जो है निर्धारित किया गया। राज्य के खनिज संसाधन एवं प्राकृतिक संसाधन के समुचित दोहन पर विशेष बल दिया गया, यानी कि राज्य के खनिज संसाधन दोहन कहने का अर्थ है उपयोग ना, विशेष बल दिया गया। आधारभूत औद्योगिक संरचना विकास के लिए घरेलू एवं विदेशी पूंजी निवेश को आकर्षित करने पर बल दिया। कहने का अर्थ ये मतलब ये है कि ये जो औद्योगिक के संरचना के विकास हेतु क्या चीज पर बल दिया गया था, तो घरेलू एवं विदेशी पूंजी है ना को निवेश के लिए, मतलब कि उसमें खर्च इन्वेस्टमेंट करने के लिए यहाँ विकास और बल दिया गया है। तो दो हजार <clears throat> 2001 का जो लक्ष्य रहा था वो चीज लक्ष्य को हम लोग जानते हैं कि लक्ष्य क्या रहा था। तो देखिए कि 10% वार्षिक औद्योगिक वृद्धि दर होनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ जो है रोजगार, गुणवत्ता, लघु सूक्ष्म एवं कुटीर उद्योग संतुलन इस प्रकार से होने चाहिए। और दूसरा है आधारभूत संरचनाओं से संबंधित परियोजनाओं का त्वरित क्रियान्वयन, उद्योग एवं विनिर्माण के क्षेत्र में अतिरिक्त रोजगार का सृजन, रोजगार, ठीक है, रोजगार मिलना मतलब चाहिए, ये लक्ष्य था। औद्योगिक उत्पादन में गुणवत्ता में सुधार, गुणवत्ता के लिए लघु सूक्ष्म एवं कुटीर उद्योगों के लिए विशेष विकास। नेक्स्ट, राज्य के संपूर्ण भौगोलिक क्षेत्र के लिए संतुलन। तो ये जो ये प्रधान लक्ष्य था कि 2001 में प्राप्त करें। तो देखिए, उद्देश्य की प्राप्ति के लिए निम्नलिखित नीति को प्राथमिकता दी गई है। निम्न प्रकार से नीति को ये <clears throat> क्या दिया गया है, प्राथमिकता दी गई है। पहला जो है, राज्य के प्राकृतिक संसाधन, खनिज संसाधन तथा मानव संसाधन का सर्वोत्तम जो है प्रयोग सुनिश्चित करना। नेक्स्ट दूसरा जो है, तीव्र औद्योगिक विकास के लिए अधिकतम पूंजी निवेश को प्रोत्साहित करना। कहने का अर्थ है अधिक से आप जितना से अधिक से अधिक निवेश कर सके, इन्वेस्ट कर सके। जैसे हर आदमी को एसआईपी करने चाहिए, ठीक है, एसआईपी का जैसे कि निवेश है, कोई भी आप <clears throat> ट्रेड करते हैं तो कहीं भी निवेश करें, वो चीज कहने का अर्थ है। नेक्स्ट क्या है, औद्योगिक विकास सुनिश्चित करने के लिए आधुनिक तकनीक आधारभूत संरचना का विकास करना चाहिए। जैसे कि अभी आधुनिक तकनीक क्या है, यही एसआईपी ट्रेड, कुछ भी ट्रेड करना है, जैसे ग्रो अप है, एंजल है, ठीक है, इस प्रकार से आप यहाँ से आप कुछ भी जैसे कि ट्रेड कर सकते हैं। कॉइन डीसीएक्स है जो आप इंटरनेशनल लेवल पर है, आप वहाँ ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। अब चलते हैं औद्योगिकरण में निजी क्षेत्र को, ठीक है, औद्योगिकरण में निजी क्षेत्र को, कहने का अर्थ है निजी क्षेत्र क्या, ये प्राइवेट, ठीक है, को प्रोत्साहित करना। जैसे कि कोई दुकान कर देता है, कोई चाट का दुकान कर देता है, ठीक है, अपने अनुसार। <clears throat> राज्य के बीमार औद्योगिक इकाई को पुनर्जीवित करना, कहने का मतलब है कि जो राज्य में औद्योगिक जो एकदम बंद हो चुका है, मतलब जीर्ण अवस्था में चल रहा है, मतलब टूट रहा है, कहने का अर्थ है उसमें कोई दम नहीं रहा है, उसको पुनर्जीवित करना, उसको निर्माण करना, फिर से स्टार्ट करना, ठीक है। छठा है औद्योगिक विकास के लिए प्रशासनिक बाधाओं को दूर करना तथा विधि प्रक्रिया का सरलीकरण। कहने का मतलब जो भी औद्योगिक विकास हो रहा है तो प्रशासनिक बाधा वहां कुछ ना हो, ठीक है, ये एकदम दूर करना है, विधि प्रक्रिया को सरलीकरण करना है। नेक्स्ट है संतुलित क्षेत्रीय विकास के लिए ट्रस्ट एरिया एवं ट्रस्ट जोन की पहचान करना, पिछड़े क्षेत्रों में विकासात्मक गतिविधियों पर विशेष ध्यान देना, तो ये तो आप समझ ही गए हैं। नेक्स्ट आठवां जो है पॉइंट है ग्रामीण हस्तशिल्प का संचरण, ठीक है, एवं प्रोत्साहन के लिए आवश्यक कार्यक्रम परियोजना। कहने का मतलब है कि आप कोई भी जैसे कि बिनाई करते हैं तो उसे <clears throat> programme, परियोजना, कार्यक्रम के तहत उसे आप आरंभ करें, बढ़ावा दें।
और क्या है कि S T, S C, O B C, महिला वर्ग एवं विकलांग वर्ग के विकास के लिए उपयुक्त अवसर प्रदान करना बहुत अति आवश्यक है। और देखिए यहाँ क्या है, इतना तो ये उद्देश्य था भाई। तो 2001 की औद्योगिक नीति के अंतर्गत निम्नलिखित कार्यनीति को प्राथमिकता के आधार पर स्वीकृत किया गया था। कौन कौन से क्या क्या चीज स्वीकृत किया गया था भाई, देख लेते हैं। फल प्रसंस्करण, शाक प्रसंस्करण, मसाला प्रसंस्करण एवं अन्य खाद्य प्रसंस्करण औद्योगिक को बढ़ावा देना। तो क्या क्या चीज को, ये फल, शाक, मसाला एवं खाद्य जो खाने योग्य है तो इसे, इसको बढ़ावा देना। दूसरा पॉइंट है जिला स्तर, राज्य स्तर तक औद्योगिक क्षेत्रों को एकल खिड़की प्रणाली को प्रभावी रूप से लागू करना। एकल खिड़की प्रणाली ये क्या है मैं आगे बताऊंगा। औद्योगिक उद्योग के लिए विशेष रूप से लघु सूक्ष्म कुटीर उद्योगों के लिए उचित साख की व्यवस्था करना। नेक्स्ट, <clears throat> रुग्ण उद्योग यानी कि जो जीर्ण, जो मरने वाला है, कहने का मतलब जो टूट गया है उद्योग, ठीक है, उसको पुनर्स्थापना, जीवोद्धार कार्यक्रम लागू करना, मतलब उसको फिर से जो है जीवित करना, ये चीज ये कहने का मतलब है कि जो उद्योग जो है मतलब कुछ कर नहीं सकता उसको ना बढ़ावा देना है, विकास करना है। नेक्स्ट पॉइंट है बिजली, पानी, संचार, परिवहन एवं सामान्य सुविधा उपलब्ध करवाना। नेक्स्ट है निम्नलिखित क्षेत्रों के लिए औद्योगिक पार्क स्थापना करना, मतलब कि औद्योगिक पार्क का स्थापना करना। सूचना प्रौद्योगिकी, तसर, रेशम, इलेक्ट्रॉनिक्स, प्लास्टिक, रसायन, जैव प्रौद्योगिकी को, आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां, दैट्स एडीसी को विकास में लेना चाहिए। नेक्स्ट जो है पॉइंट, उपभोक्ता प्रमुख उद्योग को प्रोत्साहित करना, परंपरागत दक्षता वाले क्षेत्रों की पहचान करना तथा प्रशिक्षण, डिजाइन एवं तकनीकी सहायता उपलब्ध कराना, कारीगरों एवं शिल्पकारों के लिए शिल्प ग्राम का विकास करना, ठीक है। नेक्स्ट <clears throat> यहां चलते हैं <clears throat> 2001, ठीक है, 2001 की औद्योगिक नीति 10 वर्षों के लिए लागू की गई थी। जो 2001 औद्योगिक नीति है 10 वर्षों के लिए लागू की गई थी। इस नीति के अंतर्गत भूमि शेड नीति को अपनाया गया। किस नीति को अपनाया गया? भूमि शेड नीति को, है ना, भूमि शेड नीति को। और ये औद्योगिक नीति को 10 वर्षों के लिए ये लागू किया गया। समझ में आ गया कि 2001 का जो औद्योगिक नीति था कितने वर्षों के लिए लागू किया गया? 10 वर्षों के लिए। और ये भूमि शेड नीति को अपनाया गया इसमें, जिसके अंतर्गत औद्योगिक क्षेत्र अथवा औद्योगिक विकास केंद्रों के लिए 30 वर्ष के लीज पर भूमि करने की जो है आवंटित करने की नीति को अपनाया। कहने का मतलब अगर कोई भी औद्योगिक का विकास हो रहा है, किसी का भूमि है लीज, ठीक है, लीज पर लेना ना, लीज पर लेना कहने का मतलब आप उसको पैसा दे दिए हैं और 30 वर्षों के लिए भूमि उसका हो गया, 30 वर्षों के लिए ही एक बॉन्ड होता था, वो चीज बॉन्ड होता था कि 30 वर्षों के लिए 2001 नीति में, ठीक है। तथा इस नीति के अंतर्गत लीज का नवीकरण <clears throat> नवीनीकरण प्रत्येक दस वर्ष में पुनर्निरीक्षण नीति को भी स्वीकार किया गया था। कहने का मतलब प्रत्येक दस वर्ष में उसमें चेकिंग होता था, ठीक है। और देखिए इस कार्यक्रम के अंतर्गत पांच एकड़ तक की भूमि को जो है डीसी के द्वारा ना लीज पर दिया जा सकता था। कहने का मतलब है कि उपायुक्त ही देते थे। पांच एकड़ की भूमि अगर कोई औद्योगिक ले रहा है सरकारी भूमि को, तो वो कौन करता था? डीसी करता था। नेक्स्ट, इससे अधिक जमीन जो है, अगर पांच एकड़ से अधिक कोई <clears throat> उद्योग वाले ले रहे हैं तो जमीन राजस्व पार्षद के द्वारा ना इसकी अध्यक्षता में उच्च समिति के अनुमोदन से आवंटित किए जा सकते थे। भूमि के वितरण के लिए जो है प्रत्येक जिले में उपायुक्त द्वारा भूमि बैंक का गठन किया गया है, ठीक है। प्रत्येक जिला में किस चीज का गठन किया गया था? भूमि बैंक का। नेक्स्ट, इस नीति के अंतर्गत जो है औद्योगिक नीति की स्थापना पर विशेष बल दिया गया, नीति औद्योगिक किया जाएगा तथा जो है यहाँ देखिए नीति औद्योगिक क्षेत्र न्यूनतम 100 एकड़ के क्षेत्र में स्थापित किया जाएगा। मतलब कितने क्षेत्र के? 100 एकड़ के क्षेत्र में, ये चीज आप याद रखेंगे, 100 एकड़ के क्षेत्र में आप वो क्षेत्रफल स्थापित किया जाएगा। यही इस क्षेत्र में आवश्यक एवं बुनियादी सुविधाएं राज्य सरकार द्वारा विकसित किया जाएगा और त्वरित औद्योगिकरण के लिए बरही, जैसे कि बरही तथा हजारीबाग में मेगा ग्रोथ सेंटर स्थापित करने का निर्णय लिया गया। उसी प्रकार से और देखिए निम्न स्थलों पर भी औद्योगिक पार्क की स्थापना के लिए स्वीकृत किया गया, जैसे कि रांची एवं दुमका में कौन सा फूड प्रोसेसिंग पार्क, चाईबासा एवं गोड्डा में तसर रेशम पार्क, यही कोडरमा में प्लास्टिक पार्क, ठीक है। और ये कोडरमा में आपसे प्रश्न पूछेगा, कोडरमा में प्लास्टिक पार्क कौन सी नीति के अनुसार हुआ था? 2001, 2012, 2016। तो 2001 में नामकुम तथा टा, टाटी सिलवे में इलेक्ट्रिक पार्क का स्थापना ये इसी यानी 2001 नीति की औद्योगिक नीति के तहत हुई थी। धनबाद के निर्यात सर संवर्धन औद्योगिक पार्क, यही चलते हैं अन्य चयनित जगहों पर रासायनिक जैव प्रौद्योगिकी तथा हर्बल पार्क, यहाँ यानी कि आठ पार्क विकास हुआ था, ठीक है। दो ये रट लेंगे आप। नेक्स्ट है आपका इस नीति के अंतर्गत जो है औद्योगिक वित्त आधारभूत संरचनाएं विकास निगम की स्थापना की स्वीकृति किया गया था तथा यह नियम जो है 200 करोड़ तक आरंभिक पूंजी से स्थापित करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था, ठीक है, 2001 नीति के अनुसार। यही चलते हैं जैसे कि AC, DBI, ICICI, IDBI, तो ये सब तथा वाणिज्य बैंकों को सहयोग से निवेश करने का लक्ष्य रखा गया। मतलब ये सब बैंक जो है आपके तीन bank ACDBI, ICICI and IDBI, ये तीनों बैंक को लक्ष्य से निर्धारित किया गया। औद्योगिक नीति के अंतर्गत त्रिस्तरीय योजना का निर्माण किया गया। पहला मेगा औद्योगिकरण का विकास योजना, दूसरा मिनी औद्योगिक विकास योजना और तीसरा ये जो है माइक्रो औद्योगिक विकास योजना। तो ये जो है 2001 औद्योगिक नीति के अनुसार ही ये विकास हुआ है, याद रखेंगे। आप, आपसे पूछ देगा कि मेगा औद्योगिक विकास योजना कब से कब तक लागू हुआ, यानी कि कौन से औद्योगिक नीति के अनुसार, तो 2001 नीति के अनुसार। ये चलते इस औद्योगिक नीति के अंतर्गत 29 उद्योग, ठीक है, अब यहाँ चलते हैं, इस औद्योगिक नीति के अंतर्गत 29 उद्योग का चयन प्राथमिकता वाले उद्योग के रूप में किया गया तथा प्रत्येक प्रखंड में माइक्रो उद्योग की स्थापना का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। नेक्स्ट चलते हैं, प्रथम औद्योगिक नीति वास्तविक रूप से प्रभावी नहीं रही क्योंकि औद्योगिक नीति का विकास दर लक्ष्य को प्राप्त नहीं किया गया। कहने का मतलब जो ये 2001 नीति था ना, ये आपका लास्ट पॉइंट है। कहने का मतलब है एक लास्ट वाला कि क्या होता, क्या हुआ प्रथम औद्योगिक नीति में, वास्तविक रूप से प्रभावी मतलब जितना वो लक्ष्य रखा था उतना नहीं पा पाया। क्यों? क्योंकि औद्योगिक विकास के दर लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाया और ये 10 वर्षों की अवधि में कोई परियोजना को पूर्ण रूप से समाप्त नहीं किया गया था 2001 नीति को। अब चलते हैं 2012 के बारे में पढ़ते हैं।
नवीकरण ऊर्जा जो है सतत औद्योगिक विकास के लिए जो है इसका नवीकरण ऊर्जा का स्रोत किया गया। यानी कि देखिए नवीकरण ऊर्जा का अर्थ है सौर ऊर्जा का विकास पर विशेष बल दिया गया। जैसे कि देखते हैं कि 2015 में झारखंड सौर ऊर्जा नीति के अनुसार 2020 तक 2650 वाट का जो है सौर ऊर्जा उत्पादन करने का जो है लक्ष्य निर्धारित किया गया, जिसमें हम जानते हैं कि झारखंड में तीन सौ पैंसठ दिन में 300 दिन तक सौर ऊर्जा प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो देखिए उस प्रकार से किस प्रकार से लक्ष्य रखा गया था कि फोटो वोल्टिक तकनीक से 2100 मेगावाट प्राप्त किया जाएगा, रूफटॉप सोलर तकनीक से 500 मेगावाट और तापीय सौर ऊर्जा से 50 मेगावाट, टोटल 2650 मेगावाट प्राप्त किया जाएगा। अब हम बताते हैं कि रूफटॉप क्या होता है। तो देखिए रूफटॉप होता है आप सारे सरकारी क्वार्टर, सरकारी ऑफिस जैसे सचिवालय, ब्लॉक जितने भी होंगे, तो आप छत पर कभी मौका मिले तो छत पर जाकर देखिएगा, ठीक है। छत पर जाने का अगर आपको मौका मिले तो छत पर आप जाकर देखिएगा तो वहाँ सोलर बहुत सारे, तो उसी को रूफटॉप सोलर तकनीक कहते हैं, ठीक है। देखिए इस नीति के नई नीति के अनुसार नीली प्रोत्साहन एवं रियासत की घोषणा की गई, जिसमें एम एस एम ई के निवेश अनुदान प्रदान किए जाएंगे, ठीक है। इसमें कुल पूंजी निवेश का 20% लेकिन अधिकतम 2 करोड़ रुपए तक ये विकास किया जाएगा, ठीक है। और क्या है दूसरा है एस टी एस सी महिलाओं एवं दिव्यांग उद्यमियों के लिए 5% तक अतिरिक्त लाभ मिलेगा, ठीक है। औद्योगिक इकाई के लिए स्टाम्प शुल्क एवं पंजीकरण शुल्क में 100% की छूट दी जाएगी। लेकिन अपवाद में एक क्या है, औद्योगिक विकास प्राधिकरण का क्षेत्र जो है यानी कितना इसमें 10 लाख तक का जो है 10 परसेंट ही अनुदान दिया जाएगा। चौथा क्या है, औद्योगिक इकाइयों की गुणवत्ता के सुधार के लिए राज्य सरकार द्वारा सहायता अनुदान प्रदान किए जाएंगे तथा इसके लिए कुल गुणवत्ता प्रमाणन व्यय का 50 परसेंट अथवा अधिकतम 10 लाख रुपया का राज्य सरकार द्वारा सहायता अनुदान। कहने का अर्थ यह है कि अगर आप 10 लाख अधिकतम उसमें व्यय निवेश करते हैं तो आपको सरकार 50 परसेंट वो आपको देगा। पेटेंट प्रक्रिया के लिए, पेटेंट प्रक्रिया के लिए जो है आपका कुल व्यय 50 परसेंट अथवा अधिकतम 10 लाख रुपया तक सहायता के रूप में प्रदान की जाएगी। यानी आप अगर 10 लाख रुपया निवेश करते हैं तो पेटेंट प्रक्रिया के द्वारा आपको जो है व्यय का 50 परसेंट आपको देगा, जिसमें 40 परसेंट राशि वकील के फीस के लिए आरक्षित होगा। समझ में आया? अब देखिए, औद्योगिक गलियारों के निर्माण के में राज्य सरकार द्वारा 15 परसेंट अनुदान राशि प्रदान किया जाएगा। समझ में आया? नेक्स्ट सातवां क्या है? सातवां ये है कि सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र आरंभिक पाँच वर्षों तक बिजली शुल्क अध्यारोपित नहीं किया जाएगा। बिजली शुल्क पाँच वर्षों तक नहीं लिया जाएगा। ठीक है, स्टाम्प शुल्क, पंजीकरण शुल्क से सौ परसेंट उन्नति प्राप्त होगी। ठीक है, एम ए एस सी के लिए सार्वजनिक वित्तीय संस्थाओं से किए गए ऋण पर आरंभिक पाँच वर्षों उत्पादन आरंभ होंगे और तथा पाँच परसेंट ब्याज अनुदान प्रदान किए जाएंगे। ठीक है, अब चलते हैं, ये जो है ये सुविधाएं निम्नलिखित श्रेणी में अत्यधिक निवास निवेश लागू के लिए किया जाएगा। किस क्षेत्र के लिए? देखिए, सूक्ष्म उद्योग के लिए अधिकतम पचास परसेंट पाँच लाख रुपया मिल जाएगा। लघु उद्योग के लिए बीस लाख, इसमें केवल ज़्यादा हो गया नहीं मिलेगा। ठीक है, और मध्यम उद्योग के लिए आप कितना निवेश कर सकते हैं? अधिकतम निवेश चालीस लाख कर सकते हैं। ये डायरेक्टली प्रश्न पूछ देता है कि सूक्ष्म उद्योग के लिए कितना अधिकतम निवेश मूल्य रखा गया था, तो दस लाख। अब देखते हैं नोट में 2016 की औद्योगिक नीति और निवेश के पूर्व औद्योगिक नीतियों का ही व्यवहारिक विस्तार तथा इस नीति के अंतर्गत, ठीक है, केंद्रीय एवं केंद्र प्रायोजित योजनाओं को स्वीकृत करने का प्रयास किया गया। अतः कहा जा सकता है कि यह राज्य का औद्योगिकरण निवेश राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य अनुकूलतम नीति है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ जो है आपका टोटल नीतियाँ, पुनर्वास नीति, औद्योगिक नीति सारे समाप्त हुए। और ये क्लास कैसा लगा? इस प्रकार की क्लास देखने के लिए ad Jharkhand classes को ज्वाइन करें। और यहाँ जो है आपके सारे झारखंड पुलिस हो गए, एलडीसी हो गए, जैसे C G L, Z P S C का संपूर्ण तैयारी करवाया जा रहा है। So join the AD classes app. और हाँ, जैसे सी जी एल के नागपुरी पेपर टू के लिए दस हज़ार एम सी क्यू टेस्ट का भी आ, इसमें लाया गया है, तो एडी क्लासेस ऐप से जरूर जरूर ज्वाइन करें। और देखिए सेपरेटली यहाँ सब्जेक्ट वार भी जो है ना आपको ये <clears throat> launch किया गया है बैच, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे पॉलिटी का अलग है, ज्योग्राफी का अलग है और साथ में भी है, तो आप किस प्रकार से ये परचेज करना चाहते हैं ये आप पे डिपेंड करता है। ठीक है, और देखिए एक आपको एक चीज़ ये बता रहे हैं कि <clears throat> शिवलिंगम फूल देवघर के रूट कमरिया पथ पर यह पाया जाता है और हिमाचल प्रदेश के तराई क्षेत्र में शिवलिंगम फूल, ये <clears throat> प्रश्न पूछा हुआ था, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आपका क्लास यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद वॉचिंग फॉर this video. जय हिंद, जय भारत।